आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वैदिक विरासत पोर्टल के बारे में। तो ये जो वैदिक विरासत पोर्टल है, इसको केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा नई दिल्ली में जो है वो लॉन्च किया गया है। अब ये जो पोर्टल है, इसकी मदद से हम लोग क्या जानकारी जो है उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो इस पोर्टल की मदद से जो वेद हैं, जो हमारे वेद हैं, जैसे कि ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, तो उनमें जो भी जानकारी दी गई है उस जानकारी को हम लोग एक्सेस कर सकते हैं सरल भाषा में। अगर आप लोग उन वेदों के बारे में पढ़ना चाहते हैं कि उनमें क्या लिखा गया है, उनमें क्या बताया गया है, तो इस पोर्टल के माध्यम से सरल भाषा में उस जानकारी को आप एक्सेस जो है वो कर सकते हैं। और ये जो वैदिक विरासत पोर्टल है, तो इसमें जो ये चारों वेद हैं इनकी ऑडियो एवं विजुअल रिकॉर्डिंग जो है वो दी गई है। तो यहाँ पे जैसे कि स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, ये ऋग्वेद का एक पेज है। तो वैदिक विरासत पोर्टल में जब जाएंगे तो वहाँ पे इन चारों वेदों की आपकी ऑडियो और विजुअल रिकॉर्डिंग जो है उनको हम लोग एक्सेस कर सकते हैं। कुल अट्ठारह हज़ार मंत्र हैं इन चारों वेदों के जो कि इस वेबसाइट में जो है दिए गए हैं। इसके अलावा ये जो टोटल कंटेंट है, इसकी जो टोटल ड्यूरेशन है, जो अवधि है, वो है लगभग पाँच सौ पचास घंटे। तो पाँच सौ पचास घंटे का कंटेंट जो है इस वैदिक Vedic Heritage Portal में जो है वो उपलब्ध कराया गया है। और अगर हम लोग बात करें कि जो वैदिक विरासत पोर्टल है इसका संचालन जो है वो किसके द्वारा किया जा रहा है, तो इसका संचालन किया जा रहा है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र। जो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र है वही इस पोर्टल का जो है संचालन करेगा। और इसके अलावा जो ये इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र है ये जो है बृहत्तर भारत परियोजना पर भी कार्य कर रहा है। थोड़ा सा मैं बता देता हूँ बृहत्तर भारत परियोजना के बारे में। तो जो बृहत्तर भारत परियोजना है ये भारत और अन्य देशों के साथ जो भारत का सांस्कृतिक संबंध है उनका जो विवरण है, उसका जो संकलन है वो कर रहा है। और इस परियोजना में कंबोडिया, वियतनाम, लाओस, मंगोलिया समेत जो कई अन्य दक्षिण पूर्वी एशियाई देश हैं वो शामिल हैं। तो वैदिक विरासत पोर्टल का थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ, स्क्रीन इसकी मैं दिखा देता हूँ आपको किस तरीके की है। तो कुछ इस तरीके से है, देखिए वैदिक हेरिटेज पोर्टल। तो इसमें संहिता भी हैं, इसके अलावा वेद वगैरह भी हैं, अरण्यक हैं, उपनिषद हैं, वेदांग हैं, उपवेद हैं। तो इन सबको जो है आप एक्सेस कर सकते हैं। Vedic heritage dot G O V dot in ये इसका वेब एड्रेस है, तो इसको विजिट करके आप जो है ये सब जानकारी देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, thank you.